अलवर सीम अशो गहरों शुकरवार को अलवर दौरे पर थे वो सुबह करीब 11 बजे अलवर पहुँचे या मेनी सचीवाली नट्री का 12 रोड और यूनिवसिटी के प्रशासनिक भवन का उधगाटन के असके बाद सरस डेरी प्रांगण में जन सभा कायजन किया उन्हें कहा अगला कोई भी संभाग बनेगा वो अलवर होगा ये मैं कह सकता हूँ वो बोले यादि मैं अभी घोषना करूंगा तो हर जिले में संभाग की मांग आने लग जाएगी लेकिन आगे जब भी कोई नया संभाग बनेगा तो वो अलवर ही होगा इसी बीच बजट की घोशनाओं का जिक्र करते सीम ये भूल गए कि अलवर शेहर को बजट में क्या मिला था वो बोल रहे थे प्रदेश तहसील उप तहसील एसजी नगर पालिका की बहुत अधी घोशनाई की है तह मंच से कहा आपके अलवर में नगर परिशत बन गई फिर रुके और पूछा अलवर में क्या बना है फिर मंच से आवाज आई निगम इसी बात को समालते कहने लगे मैं तो कई घोशनाई करता हूँ कि करते करते भूल जाता हूँ तभी तो कहता हूँ तुम मांगते मांगते ठक जाओगे मैं देते देते नहीं ठकूँगा पांडू पॉल जाने के लिए अभी दर्शनारत्यों का टिकेट लगता है सियम को जब इस बारे में बताया तो नहीं पांडू पॉल में निशुल केंटरी की घोशना की वो बोले आगे से कोई टिकेट नहीं लगेगा साथ शित्य साब जो काम हुआ देश के अंदर गुर्फियान में कोमेंट्स आप सुनते हैं यह अच्छी बात है यह अच्छी बात है लुक्य मुद्धी मेठा हूँ सरकारी प्रोगाम हो तब तो अमन जाय है तो क्यो जाना परता प्रोटोकॉल के साब से भी सरकारी प्रोगाम हो तो जाना परता जाना पी जाये क्योंकि नेशल आपे शेडिश रेल्वी के ते उत्सुट प्रदाम अंतिशी को में तो तो यह अच्छी बात को मुद्धी का अंदर इस्ती गॉप्रमेंट के वक्त में कुष्वाई नहीं यह कैसे हो सकता है यह अची तो जिए बिड़ना प्रदी दिगवाँ में यह झाल झाल